अज़ाओं अलेकुम दोस्तों आज में गरम पानी पीने के फाइदे बताएंगे क्या क्या फाइदे हैं जैसे विजन कम करें सब्सक्राइब पिरिड्स बनाए असान बाड़ी का और टीटेक्स बढ़ती उमर में बढ़ती उमर को गटाएं बालों के लिए फाइदे मुंद प्लाड सर्कूलेशन को रखे सही इनर्जी बढ़ाएं इससे बहुत सारे गरम पीने पानी के फाइदे हैं जैसे गरम पीने अगर आपकी कब कब्यों परसानी वाथरूम में दिकत होता है ट्वाइलर जाते हैं तो अगर गरम सुबा पानी सुबा खाली पेटे गरम पानी पीते हैं तो आपका वासरूम सही होगा असान होगा इससे पेड़ भी साफ रहेगा और भी सारे बहुत सारे फाइदे हैं जो इस वीडियो में बताए गया आगे जैसे वोजन कम करें कम करें जैसे आपको अगर आपका वेट लगतार बढ़ रहा है और लाखो कोशिस के लगतार तीन महीने तक पिए आपको फर्क जरूर महसूस होगा अगर आप यह हेल्दी ट्रिंक नहीं पीना चाहते तो खाना खाने के बाद एक कप गरम पानी पीना शुरू करें और आगे देखते हैं सर्दी जुखाम से रहत सर्दी जुखाम से रहत क्या होता है कि बे मुश्म के भी आपको अगर हाती में जकड़न और जुखाम की सिकायत रहती है तो गरम पानी पीना आपके लिए बहुत फाइदमंद और रंबारा से कम नहीं है गरम पानी पीने से गला भी ठीट रहता है और इसके सेवन से अराम मिलता है तिसरा फाइदा देखते हैं कि इसका पीरियर्स बनाएं असान अगर महिलाओं में पीरियर्स आने का दोरान कोई पीड़ा कोई दर्द कोई पेन होता है तो अपसर महिलाओं को सारे कान पर ब्रेक लग जाता है तो ये गिलास गरम पानी सुबह इस तर्द में राहत के लिए बहुत ही फाइदे मन पहुचाया करता है इसके दोरान गरम पानी से पेट की सिकाई करने से भी काफी लाग मिलता है देते हैं चोदा फैदा क्या है बाडी को कर डिड़क्स पच्वा क्या है देते हैं बढ़ती उमर को ठाम ले चेहरे पर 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 परती जुरिया आपको परसान करने लगती है तो चिंता करने की कोई वाद नहीं है सुबह खाली पेट एक गिलास गरम पानी डेली रूटिन की साब से एक गिलास पानी पीना इस्टार्ट करते और कुछ ही हक्तों में देखें इसके कमाल जैसे तौचा में कसावाने लगेगा और या चमकदार भी हो जाएगी जैसे और भी फाइदे हैं बालों के लिए फाइदे मन इसके अलावा गरम पानी का सिवन बालों के और तौचा के लिए भी बहुत फाइदे मन है इसके इससे बाल चमकदार बनते हैं और यह इनका इनकी ग्रोथ के लिए ग्रोथ के लिए भी बहुत फाइदे मन्द है अब देखते हैं सत्वा फाइदा जैसे पेट को रखे दूरूश जैसे आपको बहुत सारी समस्या होती है कब्ज हो जाती है फखाना सही से नहीं होता है फखाना साफ नहीं होता है तो इसके लिए हम क्या करें सूबर रोज एक गिलास गरम पानी पीने की आदर डाल ले गर पानी पीने के आदर जरूर डाले ऐसा करने से जल जल्दी खाना पर जाता है और पेट हलका रहता है और भी इसके फाइदे हैं जैसे ब्लड ब्लड सर्कूलेशन ब्लड सर्कूलेशन को रखें सही जैसे सरीर को सुचार रूप से शलाने के लिए खूंगा संचार पूरी बाड़ी में सही से होने होना बहुत जरूरी है इसके लिए और इसमें गरम आनी हम प्याल कए तो पीणा को फाइदे मंद रहता है ऐसे बहुत सारे पाई रहते हैं ग्रूरी जैनल को पंछान को सब्सक्रइब कर रहें बूसारे विडियो इसको से लिएサटारे रहें इसके लिए चैनल को सस्क्रिब कर से श्रूरार कि नना भूले कि आता है कि नना भात Sparta